हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूटूब चैनल म्यूजिक मोटिव फ्रेंड्स आप लोगों का बहुत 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 धन्यवाद कि आप लोगों ने मेरे पिछले वीडियो आनंदी वाटर पार को इतना सारा प्यार दिया फ्रेंड्स मैं अपने डेक्स डिस्टिनेशन पर ब्लॉग करने वाला हूं जो कि काफी एड्वेंचरस ब्लॉगं होगी और जिसके लिए मुझे काफी यकूपमेट की आप मुझे फालो कर सकते हैं उसकी लिनक डिस्क्रिप्सिंग बॉक्स में दी गई है आप मुझे फेस्बूक पेस पे फ़ी फॉलो कर सकते हैं फ्रेंट्स का एक benefit यह होगा कि जब मैं अपनी ब्लॉगिंग सूट करता हूं उसके अलावा जो में फोटोस क्लिक करता हूं वो सब आपको मेरे Facebook पेस पे मिल जाएंगे और Instagram पे भी मिल जाएंगे फ्रेंट्स थैंक्यू पर यह सपोर्ट्स और आगे आने वाले ब्लॉगिंग्स बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे जो कि आप लोगों को पसंद आएंगे प्लीज आईए आप ही देखते हैं बोया माइक कर रिव्यू आइए फ्रेंट्स की अन्बॉक्सिंग करते हैं जैसे कि यह मैंने एक माइक ओर्डर किया है अगले ब्लॉग के लिए मैंने काफी चीज ओर्डर कियें तो जैसे जैसे वो चीज मेरे पास आती रहेंगे वैसे वैसे मैं आपको उन चीजों के लिए रिवीव देता होंगा ब्लॉगिंग के लिए कुछ इंपॉर्टेंट एक्यूपमेंट्स तो मैंने और किया है यह मै इसका प्रफिश्ण करते हैं इसकी देखते हैं कि कैसा है इसका वो फीचर्स वागयरा मैं आपको पूरे डिटेल में बताओं कैसे क्या है इसमें कि तो इसको कट कर लेते हैं कि अब नियुक्त का लेते हैं जिद्दी से कि अब गते है काफी मज़ा आता है इसे प्रिस करने में से रभाने है शोड़ी जिद्दी यह है माइक फ्रेंड्स बोया कंपनी का यह माइक है कॉलर माइक है और काफी अच्छा है काफी यूटूबर्स इसको यूज करते हैं सु जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें इसकी डिटेल्स माइक की डिटेल्स आरी दी हुई है डाइमेंशन्स बैटरी अलार 42 तो चलिए फ्रेंड्स से में उपन करता हूँ फिसके बाद कि देखते हैं कि इसमें और क्या है अलाग कि काफी यूटूबर्स इसे रिफर करते हैं इस माइक को यूज करते हैं ब्लॉगिंग के लिए बहुत ही बेस्ट माइक है तो अगर आपको पसंद आए तो आपको आपको बॉक्स में ये मैनुवल गाइड दिया हुए है कि इसको साहिए में रखते हैं आक स्वच मैंना इस पैकिंग देखिये कितनी प्यारी है कि तेकिंग बहुत अच्ची है यह वी एक्टू है चैनी जिखाए है कि यह दीखि बॉया का यह मंइक है यह पैकट के नदर देखते हैं क्याग है कि इस को साइड में रखते हैं कि इसकी वायर वो काफी बहुत ही लंबी है और मैं सजेस्ट करना चाहूंगा कि जो ब्लॉगिंग करना चाह रहे हैं जिनका टेक चैनल हो कोई भी चैनल ये माइक को आप यूज कर सकते हो इस लिए के काफी बड़ा वायर है इसका तो 3.5 mm जैक है इसका और इसमें क्या है तो प्रेंट्स बेसिकली मैं ब्लॉगिंग के लिए ये सब चीजे कर रहा हूं तो उनमें से पहली चीज मैंने ये और्डर की माइक और भी बाकी की जो चीजें है वो भी जल्द मेरे पास होंगी तो देखे फ्रेंट्स इसमें ये बै ये बैटरी लगती है और ये इसका पॉप फिल्टर टाइप में है मतलब नॉइस रिडक्शन के लिए तो इसको आप ऐसे मतलब इसको फिट कर सकते हैं इस पे कि छोड़ी अभी कुछ नहीं हो रहा है और ये क्लिप है यहां पे बिसिकली ऐसे यह माइक आपका अटेज हो जाएगा इस पे उस क्लिप को आप लगा सकते हैं ये किसके साथ जैसे कि आप किसी और उस पे मतलब DSLR वगएर में यूज करना चाहो तो उसमें भी आप यूज कर सकते हो इसको तो काफी अच्छा ये माइक है और फिलाल अब आप जितने भी मेरे ब्लॉक्स देखेंगे वो इसी माइक कि थ्रू मैं वो करूंगा उसमें फिर पता चलेगा क्या क्या क्वाल्टी क्वाल्टी तो ऐसे की अच्छी है और इसमें फ्रेंड्स यह देखिए कि यह से ओपें हो जाता हैं धर कि और कि यह फ्रैंटो पर उपन होता है यहां पिसका फ्रैंड्स यह बेटरी छोटी सी जो यह है कि दे ट्रिय इन लग जाती है कि अच्छ यह हो गया वाइरियर इसको ऑपन करके देख रहते हैं आच्छ वर्रेंटी वायर फ्रेंड्स काफी अच्छा है मतलब जो लोगों को और प्रॉब्लम होती है कि छोटे वायर के लिए कियार कैसे अर्जिस्स करना हो तो यह दिखें फ्रेंड्स यह काफी बड़ा वायर है और वरल माइक बहुत ही अच्छा है सो अभी तो फिलाल मिला यह पहला दे दूंगा आपको तो यह माइक है यह दिखिए सब सेल्स टैक्ट्री पोया कि लोगिंग काफी अच्छा माइक है